आज हम आपके साथ एक बहुत ही सुंदर से गले का डिज़ाइन लेकर आए हैं। ये जो डिज़ाइन है गोटा पट्टी और एक लेस के साथ बनेगा और बना हुआ बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। बिल्कुल प्लेन सूट में हम इसे बनाकर रेडी करेंगे। नमस्ते दोस्तों, मैं सरबजीत आज आपके साथ एक बहुत ही सुंदर गले का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। मुझे काफ़ी दिन से ये वाली पिक किसी ने भेजी थी, तो उन्होंने बोला था कि हमारे लिए आप इस डिज़ाइन को क्रिएट करें, तो मैंने कोशिश की है। तो आप अपने कमेंट बताइएगा करके कि ये कैसा गला बना है। तो यहाँ पे इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने यहाँ पे लेस ली है। ये मेरे पास एक डिज़ाइनर लेस है, इसको हम पट्टी में यूज़ करेंगे। ये हमारी गोटा पट्टी की लाइंस लगेंगी। ये हमारी लेस है जो ये घूमने वाली लेस होनी चाहिए। ये लेस जो हमारी ऊपर वाली लगेगी इसमें घुमाव होना चाहिए, यानी कि राउंड में घूम जाए, ऐसी लेस आपने लेनी है। और यहाँ पे एक कपड़ा लिया है हमने, इसके अंदर फ्यूज़ पेपर लगा लिया है। ये जो कपड़ा है ये हमारी सलवार के साथ का है। मैं मैचिंग कपड़ा लगा रही हूँ सलवार का। इसकी जो लंबाई है वो हमने 16 इंच ली है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं यहाँ पे 12 इंच तक ले सकते हैं। तो इसको हमने जो चौड़ाई में लिया है वो 8.5 इंच के करीब लिया है। अब हम इसको फोल्ड कर लेंगे। इसको हाफ का निशान हमने बना लेना है। इस तरह आप इसे फोल्ड कर लीजिए और एक बार प्रेस करनी है तो प्रेस कर लें, नहीं तो एक लाइन यहाँ पे बना सकते हैं। इस तरह मैं पकड़ के इसको थोड़ा प्रेस कर देती हूँ, अपने हाथों से ही दबा देती हूँ, तो एक लाइन यहाँ पे क्रिएट हो जाएगी। लीजिए, ये लाइन हमारी यहाँ पे बन गई है। अब हमने इसके ऊपर ड्रॉ करनी है लाइंस, वो कैसे करनी है, कितने मार्जिन पे करनी है वो देख लीजिए। यहाँ पे सेंटर का निशान एक लगा देते हैं और उसके बाद लाइन को बनाते हैं। लाइनें हमारी तिरछी लगनी है ऊपर की तरफ को, फेस इसके आपस में मिलनी चाहिए, मतलब लाइन के साथ लाइन हमारी मिलनी चाहिए। यहाँ पे जो गैप है वो मैं 1 इंच टेप की चौड़ाई है जितनी, उतना गैप इसके अंदर रख रही हूँ। तो ये तकरीबन 0.75 इंच का गैप हो जाएगा। ऐसी लाइन्स हमने पूरे में लगा लेनी है और दूसरी साइड हम इसको ऐसे ही टैप करेंगे तो ये बन जाएंगी। पहले पूरे में मैं हाफ में लगाकर आपको दिखाती हूँ। तो लीजिए, ये हाफ में हमारी लाइंस लग गई हैं। अब इसको हम इस तरह टैप करेंगे और दबा देंगे ऊपर से, तो लाइन दूसरी तरफ भी ड्रॉ हो जाएंगी। आपको दूसरी साइड लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अगर डार्क करना चाहते हैं तो इस तरह आप इसे डार्क कर लें। अब हम इसको बीच में से पहले कट कर देते हैं। बीच में से कट करने के बाद अब हमने इसके ऊपर ये जो गोटा पट्टी की लाइंस बनानी है वो सिलेंगे। ऐसे हमने लगाते हुए इनको सिल लेना है। दोनों पट्टियों के ऊपर इसी तरह गोटा पट्टी की लाइंस लगानी है हमने। ये जो गोटा पट्टी है हमारी सिंगल सिलाई से लग जाती है। अगर आप यहाँ पे एंकर थ्रेड का यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, क्योंकि एंकर थ्रेड से भी ये डिज़ाइन बहुत सुंदर बन जाएगा। तो इस तरह मैं इनको लगा लेती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ।
तो लीजिए, ये लाइन्स हमने दोनों पट्टियों पे लगा ली हैं, इनके फीस हमने ऐसे मिला लिए हैं। अब ये जो लेस है, पहले इसको लगाने का तरीका बताऊंगी, इसको कैसे लगाना है। नीचे की तरफ से या फिर ऊपर की तरफ से, जिस साइड से भी आपने पट्टियां रखनी है उस साइड से आप इसे ऊपर की तरफ से 4 इंच छोड़ के जोड़ लें। तो पहले देखिए मैंने इसकी फिनिशिंग दे ली है। फिनिशिंग करने के बाद अब हम इसके ऊपर लेस को अटैच करेंगे। सबसे पहले हमने इसकी गोलाई देनी है। अब दोनों पट्टियों के फेस मिलाते हुए, यानी कि लाइन को मिलाते हुए इस तरह रख लेंगे और रखने के बाद 1 से 1.5 इंच की गोलाई हमने इसके ऊपर डाल देनी है। इसकी जो यहाँ पे गोलाई है वो डाल देनी है। आप यहाँ पे 1 से 1.5 इंच का निशान भी लगा सकते हैं गोलाई में, या फिर ऐसे अंदाजे से भी डाल सकते हैं। तो लीजिए, कटिंग करने के बाद इसका लुक इस तरह का आ जाएगा, ये गोलाई आ जाएगी साइड में। अब हम गले को बनाना शुरू करते हैं। ऊपर की तरफ से 4 इंच मैंने छोड़ दिया है और इसको नीचे की तरफ से हम इस तरह सिल देंगे। इसको लेस को हमने किनारे पे रख के सिल देना है। यहाँ पे आपको पट्टी को फोल्ड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली आप इसके ऊपर लेस को रखें और ऐसे सिल दें। ये जो पट्टी है हमारी मिडल में आएगी, तो इसके साथ इस तरह एक कॉर्नर से बनेंगे तो बहुत ही सुंदर ये डिज़ाइन लगेगा। इसी तरह हमने दूसरी साइड भी पट्टी को ऐसे रखना है, डोरी को पट्टी के ऊपर, ये लेस को हमने फिर इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। तो सिलाई लगाने के बाद ये देखिए इस तरह ट्रायंगल से इसके आपस में मैच होने चाहिए। ये एक डिज़ाइन बन जाएगा मिडल पट्टी के अंदर। यहाँ पे शर्ट के ऊपर हमने सेंटर का निशान लगा लिया है। सेंटर के निशान के ऊपर ये ट्रायंगल हमारे इस तरह आ जाने चाहिए। सेंटर के निशान के ऊपर हम बटन्स लगाएंगे और इस तरह हम इसको रखते हैं, रखते हुए हम इसको सिल देंगे। देखिए यहाँ पे हमने बटन लगाने हैं तो दोनों तरफ जो हमारा गैप है उसको हमने मेंटेन रखना है और मेंटेन रखते हुए इसके ऊपर एक सीधी सिलाई लगा देते हैं। अब हमने पट्टी को फोल्ड बिल्कुल नहीं करना है, जैसे हमने इसको लेस लगा के सिला था वैसे ही इसके ऊपर रख के सिल देंगे। ऊपर की तरफ से जो पट्टी हमारी है वो हमारी गले के अंदर आ जाएगी, तो ये फिनिशिंग ले लेगी। इस तरह हमने इसको रखते हुए सिल देना है। अभी आप देख सकते हैं मैंने साइडों से भी पट्टी को फोल्ड नहीं किया है, उसका भी एक रीज़न है, वो आपको बताएंगे आगे जाके। तो दूसरी साइड की पट्टी को भी हम ऐसे रखेंगे और सिल लेंगे। ये जो हमारे ट्रायंगल्स हैं इनको आपस में हमने मैच कर लेना है। इस तरह मैच करते हुए हम सिलाई लगा देते हैं। सिलाई लगाने के बाद गला हमारा रेडी हो गया है। अब हमने ऊपर की तरफ इसके एक लेस लगानी है। ये जो लेस हमने ली थी, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे ये लेस घूमने वाली होनी चाहिए। हमने गले में गोलाई देनी है तो लेस को हमने घुमा वाली लेना है। इस तरह हम इसको रखेंगे और रख के लेस को पूरे राउंड में घुमा देंगे जैसे जैसे इसकी शेप है।
इस तरह आप किसी भी शेप का गला बना सकते हो, ज़रूरी नहीं है आपने गोलाई ही देनी है। यहाँ पे आप कॉर्नर्स में अगर बनाना चाहते हैं तो कॉर्नर्स में भी बना सकते हैं। तो इस तरह इसकी कटिंग करते हुए फिनिशिंग देते हुए लेस को हम अटैच कर देते हैं। यहाँ पे अगर रिक्वायरमेंट लगे कि लेस पे डबल सिलाई चाहिए तो आप डबल सिलाई भी लगा सकते हैं। लीजिए, ये लेस का गला हमारा बन गया है। अब हमने इसके मिडल में नेक बनाना है, तो नेक का जो बीच का डिज़ाइन है वो भी आप अपनी मर्जी के अनुसार बना सकते हैं। मैंने इस तरह गोल गला बनाना है। इसकी डीपनेस और इसकी ब्रेड्थ मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे ये जो डीप है हमारा गला, ये तकरीबन 7.5 इंच के करीब है और यहाँ पे चौड़ाई हमने इसकी 6 इंच ली है, यानी कि 3 इंच एक साइड से ली है। अब हम इसको इसके ऊपर रखेंगे, सेंटर का निशान मिलाते हुए सिल देंगे और ऐसे ही जैसे नॉर्मल गला हम बनाते हैं वैसा ही ये नेक हमारा बन जाएगा। इसको पहले शेप के अनुसार सिल लेते हैं और फिर बीच में से कटिंग करके इसको फोल्ड कर देंगे। तो लीजिए, ये नेक का डिज़ाइन हमारा बनकर तैयार हो गया है। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है हमें बताइएगा ज़रूर। मैंने बिल्कुल इजी ढंग से आपको बनाना सिखाया है। आप भी अपनी प्लेन शर्ट के ऊपर इस डिज़ाइन को बनाएंगे तो उसका लुक बहुत अच्छा हो जाएगा। जो लोग नए आए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस तरह के नए नए डिज़ाइन देखने के लिए, और इस डिज़ाइन के लिए रिव्यू करके ज़रूर बताएं आपको ये कैसा लगा है। Thank you for watching.